मुंबई इंडियंस के नज़रिए से अगर आप सोचें तो बिल्कुल भी दोस्तों ठीक नहीं हो रहा, कुछ भी सारे हालात बहुत से बद से ज़्यादा बदतर हैं। ग्राउंड पर वो सारी चीज़ें आपने देखी हैं जिस किस तरीके से हार्दिक पांड्या को हेट किया गया और ग्राउंड पर अगर प्लेयर को देखा है आपने, कैप्टन को, एक सीनियर कैप्टन को, अपने जो पूर्व कैप्टन रहे हैं उसको आप फील्डिंग में किस तरीके से बाउंड्री लाइन पर भेजना। हालांकि पिछला मुकाबला अगर आप देखें तो उसमें ज़रूर हार्दिक पांड्या को रोहित शर्मा कुछ एडवाइस देते हुए नजर आए थे, उस बात को माना भी था, लेकिन वो तब जाकर के माने हैं। दो हार हो चुकी और तीसरी हार लगभग कन्फर्म थी, उस वक्त यह चीज़ें सारी घटी हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं, अगर यदि आप मान करके चलें कि सूर्य कुमार यादव आ जाते हैं तो फिर मुंबई इंडियंस की टीम जो है वो जीतना शुरू कर देगी। दरअसल अगर आप थोड़ा सा और डीपली चले जाएं कि इस जो ये सारा माजरा जो खड़ा हुआ है उसका जो आ, जो ये असली हकदार जिसने भी इस इल्ज़ाम तक मुंबई इंडियंस की टीम को पहुंचाया, उसमें जो टीम का मैनेजमेंट है वो है, वो खुद हार्दिक पांड्या का भी उतना ही दोष है जितना कि टीम मैनेजमेंट का। मैं एक तरीके से आपको इस तरीके से समझाता हूँ कि एक मान लीजिए एक परिवार है जिसमें पांच भाई हैं और एक और कोई बंदा है जो उस फैमिली से जुड़ा हुआ था और उसके लिए उसका आ, पूरी तरीके से पालन पोषण सब कुछ किया, उसको नाम दिया, फेम दिया और वो आ, कुछ वक्त के लिए किसी और टीम के साथ आ, किसी और के यहाँ जॉब करने लग जाता है, लेकिन उधर से वो फिर उसी घर की बुराई करना दोस्तों शुरू कर देता है आ, जिसने उसको नाम दिया, फेम दिया और जिसकी बदौलत इतना कुछ हो बोल पा रहा। और फिर वक्त ये होता है कि आगे आने वाले समय में आप उसी बंदे को अपने घर का जब मालिक बना देंगे और उसके पहले आपने देखा किस तरीके का जहर उगला था, तो वो बिल्कुल कतई नहीं चाहता, वो सिर्फ अपना स्वार्थ सिद्ध करना चाहता है। उस घर के हालात कैसे पैदा होते हैं और उस घर में किस तरीके से फूट पड़ जाएगी, ये उस बंदे के लिए बिल्कुल भी दोस्तों मैटर नहीं करेगी। और वही हाल अगर आप देखें तो मुंबई इंडियंस में होता हुआ नजर आ रहा है। और रोहित शर्मा को भी बहुत कुछ बोला जा रहा है, इस तरीके से कुछ लोग एडवाइस दे रहे हैं कि आ, कितने ऐसे पूर्व कप्तान रहे हैं जो अपने जूनियर कैप्टन के अंदर खेले हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हैं, सौरभ द्रविड़, सचिन, धोनी, विराट। वो चीज़ें दोस्तों अलग हैं, उस तरीके से ऐसा नहीं हुआ है। अगर उस सिस्टम के द्वारा गुजरता, मान लीजिए कल को अगर अर्जुन तेंदुलकर को आप कैप्टन बना देंगे तो फिर जसप्रीत बुमराह, ईशान किशन जैसे प्लेयर, खुद हार्दिक पांड्या आ, क्या सोचता, आ, बहुत निश्चित तौर पर उसको भी दुख होता। वही सारी चीज़ें यहाँ पर हुई हैं। और फिर एक और सवाल दोस्तों पैदा होता है, हाँ मैं मान लेता एक बात कि आप हाँ रोहित शर्मा को कैप्टन से आपने इसलिए हरा हराया है क्योंकि मुंबई आज तक कोई टाइटल नहीं जीती और बहुत ख़राब खेलती रही है, तो ऐसा भी दोस्तों कुछ ऐसा उसमें नहीं हुआ है। अब आज जब मुंबई इंडियंस पर इस तरीके की चीज़ें बीत रही हैं तो फिर आ, कहीं आ, चाहते हैं कि रोहित शर्मा sympathy दिखाए, कहीं चाहते हैं कि ये sympathy दिखाए, वो sympathy दिखाए। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उसमें क्यों नहीं कोई बड़ा आ, इंडियन जो इस टीम से जुड़ा हुआ है, Mi से जुड़ा हुआ है, उसको आना चाहिए था आगे। तो शायद यहाँ पर कुछ ज़रूर खुद कप्तान रोहित शर्मा को थोड़ा बहुत लगता कि हाँ ठीक है हुआ है, जैसे सचिन तेंदुलकर बोल देते, लेकिन आप मार्क बाउचर को आपने भेजा है, ना उसकी भाषा ही लैंग्वेज है, ना कुछ है, आप किस तरीके का आप सवाल कर रहे हैं। आप अंग्रेजी में बोला, अंग्रेजी में उसमें बता दिया और बाकी के लोगों तो कुछ समझ में आया ही नहीं है। तो बहुत आ, कुछ चीज़ें जो है इस मुंबई इंडियंस में लगातार घटती हुई नज़र आ रही हैं और बिल्कुल भी हालात ठीक नहीं है। और अब जो आगे आने वाला जो वक्त है वो ये बता रहा है कि कप्तान जो रोहित शर्मा पूर्व रहे हैं मुंबई इंडियंस के, वो Mi से बिल्कुल भी दोस्तों खेलने वाले नहीं है, ना भी वो इंटरेस्टेड हैं कि Mi उन पर कोई दाव खेले। और वो आ, शायद हो सकता है कि आरसीबी, दिल्ली, चेन्नई, केकेआर किसी भी टीम में जा सकते हैं, हर टीम से खेलना रोहित को मंजूर है, आ, लेकिन वो मुंबई इंडियंस से खेलना बिल्कुल नहीं चाहते। सिर्फ रोहित शर्मा की यहाँ पर दोस्तों बात नहीं है, यदि किसी एक प्लेयर की इस हार्दिक पांड्या के कप्तान बनाए जाने पर ऐतराज़ होता तो फिर समझ में आता है। यहाँ पर एक लंबी लिस्ट है जो आपके बहुत सीनियर बेहतरीन रहे हैं, उसमें अगर आप देखें तो जसप्रीत बुमराह हैं, सूर्य कुमार यादव, नेहल वढेरा, तिलक वर्मा, ये सारे प्लेयर वो हैं जो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि हार्दिक पांड्या इस टीम को लीड करें। आ, ना तो उनकी लीडरशिप बेहतर है और जो एटीट्यूड है हार्दिक के अंदर वो चीज़ें शायद कुछ ज़्यादा रोहित शर्मा को हर्ट की हैं। वो पूरे जो सीनियर प्लेयर हैं मुंबई के उन सबको हर्ट कर रही है। और यही एक कारण है कि जो रोहित के फ़ैन हैं ना सिर्फ बल्कि मुंबई इंडियंस के जो फ़ैन हैं उनको भी चीज़ें हर्ट कर रही हैं। अगर मैं बतौर क्रिकेट जर्नलिस्ट बात करूं तो फिर मुझे यही चीज़ें समझ में आती हैं कि कहीं ना कहीं ज़रूर हार्दिक पांड्या को वहाँ पर एटीट्यूड इस चीज़ के लिए जो इतना बड़ा मैटर खड़ा किया है ये जिम्मेवार नज़र आता है। आप कैसा सोचते हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जहाँ तक आ, मेरा नज़रिया है, ज़्यादातर लोगों को मैंने इसको भी पढ़ा है, समझा है, सबका यही मानना है कि हार्दिक पांड्या और मुंबई इंडियंस का जो टीम मैनेजमेंट है उसने खुद ये सारी समस्याएं खड़ी की हैं। तो अगला छः तारीख को अप्रैल को मुंबई का मुकाबला होने जा रहा है, हो सकता है उसमें सूर्य कुमार यादव उपलब्ध हों, नहीं होते तो ग्यारह वाले मुकाबले में वो जरूर मुंबई इंडियंस से जुड़ जाएंगे। फिर देखते हैं हालात क्या होते हैं। लेकिन इस बीच एक और दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि रोहित शर्मा हो सकता है ipl से अभी थोड़ा सा वो रेस्ट लें, अपना कुछ काम है उस वजह से वो रेस्ट ले सकते हैं। क्या कुछ है वो तो वक्त बताएगा, लेकिन वो ऐसा चीज़ें सुनने में आ रही हैं। जब भी क्लियर।